आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ नमस्कार में तुरो स्वागत है आप सब का डाउटनेट में और आज का हमारा जो बालविकास मनुविज्ञान का प्रेशन है वो कह रहा है कि समाजिक अधिगम प्रारंब होता है और जो हमारे विकल्प दिये हुए है तो जो पहला विकल्प है वो कह रहा है कि जो हमारा समाजिक अधिगम है वो प्रारंब होता है अलगाओ से दूसरा विकल्प हमारा कहरा है कि भीड से तीसरा विकल्प कहरा है कि संपर्क से और चौथा विकल्प कहरा है कि दिश्व सामग्दी से तो चलिए आये समचते हैं जो समाजी का दिगम होता है यानि कि जो बच्चा समाज में रहकर के चीजों को सीख रहा है समाज में रहकर चीजों को सीखना समाज में रहकर चीजों को सीखना यह हमारा समाजिक अधिगम के अंतरगत आता है यह हमारा समाजिक अधिगम के अंतरगत आता है तो यहाँ पर जो पहला हमारा वितल दिया हुआ है वो कह रहा है अलगाओ से तो अलगाओ से बच्चा समाज के बीच में नहीं रहेगा बच्चा समाज में नहीं रह रहा है तो यहाँ पर समाजी घरीगम नहीं होगा उसका ठीक है भीड से, भीड में बच्चा लोगों के संपर्क में नहीं आएगा, लोगों को जानेगा नहीं, लोगों के साथ में अपनी भावनाओं का साजा नहीं करेगा, वो तो संपर्क में जब तक नहीं आएगा, तब तक उसका सामाजी गदिगम नहीं होगा, जब तक नहीं आएगा तब तक तब तक समाजिक अधिगम नहीं होगा ठीक है तो भीन का हिस्सा होना और समाजिक अधिगम होना बहुत अलग चीज़ हो जाते है ठीक है अधिगम नहीं होगा तो यह भी हमारा इसका विकल्ब सही नहीं जाएगा लेकिन अब यहाँ पर बात कर रहा है समपर्क से तो जाहिश सी बात है बच्चा अगर समपर्क में आएगा तो बच्चे का समाजिक अधिगम होगा तो इस प्रशनिका विकल्ब तीसरा है वो सही जाएगा और आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट आप या वाच्चाप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर